शक्ति जन्पत पंचयर शेत्र के अंतगरत ग्राम पंचयर पासीत के आश्रित ग्राम सराई पाली में उपस्वास्त केंद्र का भूमी पूजन कॉंग्रेस प्रदेश प्रतिनीदी मनहरन राठोर के द्वारा लगभग 18 लाक रूपे से बनने वाले उपस्वास्त केंद्र का भूमी पूजन किया गया इस भूमी पूजन में ग्राम पंचायद पास इसके सरपंच पिंटू राठोर सक्ष्टी आर एस एसडियो दामुदर सिदार उपियंत्री दुबेर रामु जैस्वाल सहित गाउं के गनमाणी नागरिक उपस्ते थे इस अफसर पर प्रदेश कॉंग्रेस प्रती निधी मन हरन राठोर के द्वारा कहा गया कि गाउंवालों की बहुत दिनों से मांग चल रही थी उपस्वास्त केंद्र के लिए ग्राम वासियो द्वारा नव नर्वाची दिविध है डॉक्टर चरंडास महन को अफगत कराते हुए उपस्वास्त केंद्र बनाए जाने पर आसपास के ग्रामिट जनों को लाब पहुचेगा जिस पर मानी ने डॉक्टर चरण डाल्स महन के निर्देश पर उफ स्वास्त केंद्र स्विक्रित किया गया था और इसका भूमी पुजनाज कॉंग्रेस प्रदेश प्रतिनीधी मन हरंड राठूर के द्वारा किया गया जिसकी जानकारी मैं इस शेत्र के लोग प्रिये विधायक यम च्छतिस गड़ विधान सफ़ा के समाननी अध्यक्ष धिया महन जी के को इस बात से अवद कराया उन्होंने कलेक्टर साहब को ततकाल इसकी जानकारी देते हुए निर्यसित किये कि रूबन मिशन के तहत अविलम ग्राम पंचायक पासित के आस्टित ग्राम स्रही पाली में पुप्ट भवन का निर्मार कारे ततकाल सुवरित करें उसी के सात्वर्य में आज स्वास्त केंद्र भवन का भूमी पूजन भिया के निर्यसन द्वार मेरे द्वार किया गया है और इसकी लाब इस छेत्र के आम नागरिकों को मिलेगा और सांत्वे सांत समधाइक स्वास्त केंदर स्वत्ति में है इसकी दुरी बहुत पास में है जैंदो को यादा इस्टिती खराब हो यहां मरियों की ततकाल वहां ले जया जा सकता है और शेत्र के सभी को इसका लाब वर्शम मिलेगा ऐसे हमें बिश्वास